दोस्तों, इस video में आज मैं बात करने वाला हूं कि जब आप एक naya phone लेते हैं, चाहे एंड्रॉयड लो चाहे आईफोन लो, कोई भी, तो कौन सी ऐसी पहली चीजें हैं जो आपको जरूर करनी चाहिए। इन्हें अगर आप मिस कर दोगे ना तो आपको भारी नुकसान हो सकता है। सबसे पहली चीज, जब आप naya phone लेते हो तो पुराने फोन का डेटा कहीं पर स्टोर करके रख लो, कहीं सेफ एंड सिक्योर रख लो, और नए डिवाइस में भी डाल सकते हो अगर आप चाहो तो। अगर आप फ्रेश स्टार्ट करना चाहते हो तो भी पुराने डिवाइस का डेटा कहीं पे उठा के रख लो अच्छे से, या तो जो जो इंपॉर्टेंट डेटा उसे नए डिवाइस में डाल दो। दूसरी चीज आपको यह करनी चाहिए कि आपका डिवाइस जो आपने नया ले लिया है तो उसकी सेफ्टी सिक्योरिटी मतलब टूटे नहीं, तो एक फोन केस खरीद लीजिए आप। फ्लिप वाला खरीदेंगे तो बहुत सेफ एंड सिक्योर रहता है, लेकिन जो एल्डर पीपल होते हैं, जो थोड़े बुजुर्ग होते हैं, वो लोग उसको ज़्यादा पसंद करते हैं और फोन उसमें बहुत सेफ रहता है। उसमें अगर पट गिरा, चित गिरा, कैसे भी गिरा तो आपकी ना स्क्रीन टूटेगी, ना बैक टूटेगी, ना कैमरा टूटेगा। ये सस्ते आते हैं, सौ रुपए का आ जाता है, लेकिन लुक थोड़ा सा अच्छा नहीं देंगे, लेकिन फोन को इतना सेफ रखते हैं कि कुछ नहीं होता। अगर वो नहीं इस्तेमाल करना चाहते तो सिलिकॉन केस खरीद लें। उससे ये होता है कि वो रबर जैसा होता है, गिरने पे टूटता नहीं है, एजेस पे लग के आपका ना स्क्रीन गार्ड टूटेगा ना कुछ। तो फोन की सेफ्टी बहुत जरूरी है, तो टेम्पर्ड ग्लास भी और उसका केस भी दोनों ले लें आप, बैक कवर मतलब और आपका टेम्पर्ड ग्लास, ये सबसे पहले लगाना है आपको, वरना आपका naya phone गलती से फिसला, क्योंकि चिकना होता है naya phone, फिसला तो टूट जाएगा। ये जरूर जरूर कर लें आप। अगली चीज आपको ये करनी है कि जैसे ही उसमें आप अपना गूगल अकाउंट डालोगे या एप्पल के केस में अपनी एप्पल आईडी या जो भी डालोगे, तो फाइंड my device on कर देना। एंड्रॉयड में तो ये बहुत ही आसान है, कर देना। उससे क्या होगा कि अपना फोन कहीं खो जाए, कहीं रह जाए, कोई ले जाए, तो आप मैप से अपना गूगल अकाउंट किसी कंप्यूटर में डालकर आप उसे लोकेट कर सकते हो कि आपका डिवाइस कहाँ गया है। कोई बच्चे बच्चे चुरा लेते हैं तो वो तो डेटा वेटा ऑफ नहीं करते, तो मिल जाएगा आपका। तो ये चीज आपको करनी है। और अगर चुराने से बचाना है तो उसके बाद का स्टेप बताता हूं, I M E I number. इसी वक्त चाहे फोन नया हो चाहे पुराना हो, अपने घर में जितने भी फोन है सबका मॉडल नंबर लिखो, किसका फोन है वो लिखो, और उसका I M E I number लिख के सारे फोनों का घरों का उस पेपर को कहीं सेफ एंड सिक्योर जगह रख दो। ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि भारत सरकार ने एक ऐसा वो निकाला है पोर्टल कि आप उस पर जाकर I M E I number दे दो एफ I R की कॉपी के साथ, तो दुनिया में कोई भी इंसान आपके खोए या चुराए हुए फोन पे सिम लगाएगा ना तो वो तुरंत पकड़ा जाएगा, पुलिस उसको पकड़ लेगी, आपका फोन वापस मिल जाएगा। लेकिन अगर आपका फोन का डब्बा आपने फेंक दिया है और आपके फोन का I M E I number आपको पता नहीं है, तो चोरी हो जाने के बाद आप पुलिस में दोगे क्या? तो इसीलिए सबसे पहले अपने नए फोन का I M E I number note करके रखो। उसके डब्बे पे भी लिखा होता है, और अगर डब्बे पे नहीं लिखा है, आपके पास पुराना फोन है, star hash zero six hash डालोगे तो आ जाता है, उसे नोट करके रख लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगली चीज आपको ये करनी है कि आपने सब सेटअप कर लिया, सब कुछ केस भी लगा लिया, I M E I number भी नोट कर लिया, अब आपको अपने फोन के लिए अपडेट चेक कर रहे हैं, क्योंकि आपका डिवाइस बहुत दिनों तक एक डब्बे में बंद होकर एक दुकान में रखा हुआ था। उस दौरान जब से वो बना है और जब दुकान में रखा हुआ है, उस बीच में हो सकता है उस डिवाइस के लिए कुछ अपडेट भी आए हों। तो आपने naya phone खरीदा है, लेकिन वो आपके लिए नया है, लेकिन शायद वो एक दो तीन हफ्ते एक महीना दुकान में रखा था। उसका अपडेट करना बहुत ज़रूरी है। उससे क्या होता है, पैचेस आते हैं और जो कोई कमी आपके फ़ोन में होगी वो ठीक हो जाएगी, क्योंकि जब इनिशियल स्टेज पर फ़ोन आता है तो उसमें कुछ कमियां होती हैं, वो अपडेट द्वारा ठीक होती हैं। तो आपको अपने फ़ोन को अपडेट कर लेना है। अपडेट मोबाइल डेटा से बिल्कुल मत कर लेना, क्योंकि आपका सारा डेटा वो खत्म कर देगा उस दिन का। आप वाईफाई से अपडेट करो, अपने फ़ोन को अपडेटेड रखो। तो ये चीज़ आपको करनी है। अगली चीज़ ये करनी है कि आपको उसे कस्टमाइज करना है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग काम है। Wallpaper, launcher, interface, icon style और ये कलर थीम, ये सारी चीज़ें, ब्राइटनेस, वाइटनेस जो भी है, वो सबको अपना कस्टमाइज करना है। मतलब फ़ोन को अपना बनाना है भाई। और इसके बाद आप अपनी जो भी फालतू एप्लीकेशन उसमें पहले से ब्लोटवेयर डल के आते हैं उनको हटा देना है, क्लियर कर देना है। बहुत सारी मौज और टकाटक पता नहीं क्या क्या डल के आता है, आजकल फ़ोनों में ये प्रॉब्लम तो रहती है, तो आप उन्हें हटा लीजिए, साफ कर लीजिए और फ़ोन को पूरे तरीके से अपना बना लीजिए। उसके बाद आप लास्ट में अपने फ़ोन को समझिए, वो कैसे चलता है, नहीं चलता है। लेकिन रुको, इससे पहले अपने फ़ोन को चार्ज जरूर कर लेना। ये अवधारणा बिल्कुल गलत है कि फ़ोन को आने के बाद उसे आठ घंटे चार्ज में लगाना चाहिए। पता है, मैं उस वक्त से आता हूं, मैं उतना पुराना यूजर हूं जब फोन खरीदने के बाद बोला जाता था कि naya phone ले जा रहे हो, ले जाते ही इसको आठ घंटे चार्ज में लगाओ। इस बात का कोई पॉइंट नहीं बनता, क्योंकि फोन आपका दो घंटे में चार्ज हो जाएगा, उसके बाद उसे लगा के रखोगे तो कोई पॉइंट नहीं बनता। <laughs> तो इतना सब आप बिना चार्ज के ही कर सकते हो। आपका फोन आपका बीस तीस चालीस परसेंट चार्ज होकर ही आता है। उसके बाद आराम से आप चार्ज में लगा सकते हो। अपने डिवाइस को चार्ज में लगाओ, उसके बाद उसे समझो, उसके यूआई को समझो, फीचर्स को समझो, उसके कैमरा ऑप्शन वगैरह सबको समझो और अपने डिवाइस को इस्तेमाल करो। यहां पर मैंने आपको बताया कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट स्टेप, हालांकि स्टेप तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट स्टेप जो आपको जरूर करने हैं एक naya phone खरीदने के बाद। अगर आप ये सारे फॉलो करोगे तो आपका मोबाइल फोन यूज करने का एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा होने वाला है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और एथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइंटी नाइन रुपीज के तीन एथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं, आसान भाषा में आपको एथिकल हैकिंग सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली video में। Thank you so much and good bye.